कि असलाम अलेकुम आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हमारे पास टॉप 6 टेक्नोलोजी ट्रेंड कॉविड 19 के अंदर उन सब टेक्नोलोजीज को हम बन बाइवन देखेंगे कि जो कॉवर्ड 19 के अंदर जिसको बहुत बहुत जादा यूटलाइस किया गया डिफरेंट कंट्रीज में अब अगर सबसे पहले बात की जाए हमारे पास टेक्नोलोजी कोविड 19 के अंदर जो बहुत जादा यूज हुई वह हमारे पास टेली हैल्थ टेली हैल्थ हमारे पास ऐसा एक डिलिवरी सिस्टम है जिसमें हम से आपको कंसल्टेशन लेनी है तो उसके लिए आपके पास एक मुबाइल में एप होगी उसके थुरू आप डॉक्टर की अपाइन्मेंट लेंगे यानि कि रिमोट रिमोट मॉनेटरिंग होगी हर चीज की अगर डॉक्टर ने आपके डेटा को मॉनेटर करना है आपके सब्सक्राइब करना है या फिर उस चीज को सेंड कर देती है मैसेच के थुरू डॉक्टर को भेज देती है तो यह क्या होगी रिमोट मॉनेटरिंग हो रही है आपके डेटा की तो यह हमार पर टैली है इसी कि थुरू आप कंसल्टेशन भी ले सकते जैसे आपने देखा हो सब्सक्राइब करना है तो इस वजह से टैली हैल्स सिस्टम को बहुत जादा बूस्ट मिला कि इनिशल डाइग्नॉसिस आप चैट बोड के थुरू भी कर सकते हैं टैली हेल्फ में किस तरीके से कि चैट बोड बना दिये जाया है यानि कि आपने अपने सिम्टम्स बता है अगर आपके सब्सक्राइब देखने के बाद श्म तो इस वजह से टैली हाल सिस्टम का बहुत जादा यूज हुआ इन दिनों में कोविड-19 के अंदर और इस सिस्टम को बहुत जादा बूस्ट मिला कि बहुत जादा इफेक्टिव था यह मैथड के लोग अपनी डियागनॉसिस कंसल्टेशन वीडियो के तुरू किसी भी वी जाए आपके वहां पर और भी ऐसे पेशेंट आए वे हो जिनको नहीं पता हो क्योंकि इसका पता नहीं चलता विद पैसेज अफ टाइम आपको बता चल रहा होता है सेकंड हमार पर डिस्टेंस लर्णिंग यानि कि आप घर बैठे पढ़ सकते हैं किस तरीके से क्या आपक करा अब सेकंड हमार पर डिस्टेंस लर्णिंग जैसे कि आपने देखा होगा करोना वारस की विज़ा से कोविड-19 की विज़ा से आपके पास सारे स्कूल युनिवेस्ट्री कॉलिजिज बनते हैं तो इसकी विज़ा से एडिकेशन को कुछ अर्से तक के लिए तो स्टॉ किस तरीके से उसमें हम लोगों ने यूज करे एक करा यह तो इसके लावा दूसरी आप थी वीडियो कानफरेंसिंग कर सकते हैं वीडियो एप कर सकते हैं जहां पर टीचर आपको पढ़ा रहा होता है और आप उसको सुन रहे होते हैं तो इस तरीके से आपके पास लेर्ण कानसेप्ट बहुत जादा इनहांस वा इस कोविड-19 के अंदर जिसका कानसेप्ट पहले इतना जादा नहीं था थर्ड है हमारे पास रिमोट वर्क रिमोट वर्क जैसे के कोरोना वारस की वजाए से जितने भी आफिस थे जितने भी मतलब ऑर्गनाइजेशन थी उन्होंन करा दे एक हैं को उन्होंने उस्टाफ को रखा जिसको मतलब जिसका काम करना वहां इंवा पर बैठकर ही जरूरी Meredith को बाकी वर्क दिया गया कि आप घड़ से बैठकर काम कर सकते हैं रिमोट वर्क जिनका काम घड़ को सकते अरो इसके बहुत कोनसेप आया रिमोर्क पी जूम के थूरू और डिफेंट एप को यूज करकर मिटिंग्स होने लगी ताके वो अपने मैसेज को कनवे कर सके दैन उसके बाद हमार पर जो फोर्थ है जिस टेक्नोलोजी को बहुत जादा यूज किया गया इस कोविड-19 के अंदर और किया जा रहा है वो है डिजिल एंड कॉन्टेक्ट लैस पेमिंट क्योंके डबली ओच की रिपोर्ट आई थी कि उसमें यह भी बताया कि कोरोना वारा जो है या फिर कोविड-19 जो है वो किस वज़ासे वो नोट की वज़ासे भी पहल रहा है उनकी वज़ासे भी क्रोना वायरा स्प्रैड हो रहा है तो इस लोग अपनी दे रहे हैं कोई चीज को पर्चेस कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए कोई भी चीज को पर्चेस कर सकते हैं contactless payment के थुरू इसके लावा वा कि लोगों का जो आपस में जो interaction होगा वह कम से कम होगा क्यूंकि इसका purpose के इनके contact उनका कम हो जाएगा क्योंकि अगर contact बढ़ेगा अगर contact payment होगी तो उससे क्या होगा कि वाइरस स्पैड होने के chances बढ़ सकते हैं अगर contactless payment होगी तो उससे वाइरस spread नहीं होगा तो हमारा basic purpose क्या है कि वाइरस की spread को रोकना सही तो इस वज़ा से इस चीज़ का बहुत जादा इन्हांस होगा तो वाइरस spread नहीं होगा अगर contact होगा तो वाइरस spread होगा तो हमारा purpose क्या है वाइरस को spread होने से रोकना तो यह हमारा पस एक की है initiative ता इसको जादा बहुत जादा यूज किया गया क्योंकि हमारा purpose यह था कि इस pandemic को as soon as possible इसको खतम किया जाए आपास आया online shopping का रिबोर्ट डिलिवरी इसका अब online shopping किस तरीके सो यह online shopping का रोजान बहुत जादा बड़ा लेकिन online shopping में भी अगर आपके बास को delivery provide देने आता है आपको तो उससे भी आपको chances हैं कि आपको virus लगने के chances increase हो सकते हैं तो उस चीज को cover up करने के लिए या फिर को पकरने के लिए आपके बास रिबोर्ट डिलिवरी सिस्टम आया जो के UK और चायना में implement हुआ बाकी countries में इतना नहीं हुआ तो जो डेवलब सब्सक्राइब करने के लिए तो इससे क्या हुआ वायराइस के स्प्रेड रिड्यूस हो गया दैन हमारे पर ड्रोन का कॉंसेप्ट आया अब इसको डेवलब कंट्री इस कॉंसेप्ट को यूज करा रान किसलिए कि कहीं पर भी अगर कोई किसी कॉरंटीन सेंटर में किसी च कॉरंटीन सेंटर तक क्या अगर बंदा जाएगा अगर कोई इंसान जाता है उसको डिलिवर करने के लिए तो हो सकता है वह भी उस कॉरोना वायरस का विक्तम हो जाए उस चीज को रिड्यूस करने के लिए ड्रोन एक हमारे पास एक बैटर ऑप्शन था जो एक डेवलब कं कंट्रीज में इसको भी इंतार कि वह एरिया को डिसिंफेक्ट करने के लिए और को अगर को ओर बंदा जाएगा जिसको कोरोना वायरस नहीं हो सकता है उसको भी क्रोना वायरस हो जाए अगर और वो गोरन एंस पेशन के पाल जाता है तो इसलिए ये रोबोट वाल ऑप्श पेशन के उस कोरोना वाइरस विक्तम के पास एनके कोरोना वाइरस का जो पेशन्ट है उसको डिलिवर करेगा तो इससे चांसे दे कि हमारे पास कोरोना वाइरस एक कोविड-19 के रिडियूस हो सकता है आप बताएं आपने कौन सी टेक्नालोजी और देखी जो कोविड-19 के अंदर बहुत ज्यादा यूज जिसकी विजासे कोविड-19 जो था यानिके कोरोना वाइरस का जो रेशो था वो डिक्रीज हुआ तो आप कमेंट बाक्स मुझे बताएं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर कीजिए शेयर जरूर कीजिए